Hi friends, welcome back to another video. दोस्तों, आज के इस वीडियो में एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लेके आया हूं आपके लिए। तो कभी-कभी क्या होता है, मैं दिखाता हूं पहले प्रॉब्लम आपको। जैसे एक फोल्डर है ये, बहुत दिनों से मैं इसे यूज़ कर रहा था, लेकिन आज जब मैं इस पर डबल क्लिक कर रहा हूँ तो ये कुछ हमारे पास एरर दिखाई दे रहा है। Location is not available, the file और Directory Is Corrupted और Unreadable. ठीक है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करते हैं आइए देखते हैं। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको सीएमडी खोलना है। सीएमडी, अ, एडमिनिस्ट्रेटर के राइट के साथ खोलना है। तो यहाँ पे सीएमडी लिखेंगे और यहाँ पे right click run as administrator करते हैं। तो यहाँ पे आ गया हमारे पास ये। ठीक है, अब इस पे हमें क्या करना है, कमांड लिखना है छोटा सा। कमांड क्या लिखना है, C H K D S K forward slash देना है और फिर यहाँ पे लिखना है एफ और यहाँ पे ड्राइव का नाम लिखना है। तो ड्राइव कौन सा है हमारा वो देख लेते हैं। ड्राइव हमारा है डी ड्राइव। ठीक है, आप देख सकते हैं डी ड्राइव है यहाँ पे। ठीक है, तो डी ड्राइव पे ही चला देते हैं हम। ओके, तो डी ड्राइव हम चला देते हैं यहाँ पे C H K D S K slash F और डी ड्राइव, और यहाँ पे जस्ट एंटर करना है आपको। एंटर करेंगे, यहाँ पे ये कह रहा है would you like to force a dismount on this volume. तो ये वॉल्यूम को डिसमाउंट करेगा, फिर से माउंट करेगा। तो मैं इसे कर देता हूँ यस। ठीक है, अब ये कुछ प्रॉब्लम जो भी इसे होगा वो इसे फिक्स करेगा और ये हमारे लिए प्रॉब्लम को सॉल्व करके दिखाएगा। तो देख सकते हैं ये हमारा बिल्कुल फिनिश हो गया है। अब यहाँ पे कुछ भी नहीं आ रहा, देख सकते हैं प्रोसेस नहीं चल रहा, that means कि ये हमारा कंप्लीट हो गया। अब फिर से हम क्या करेंगे, इसे माई कंप्यूटर को खोलते हैं और उसी डी ड्राइव में जाते हैं और उस लोकेशन पे जाते हैं जिस पे ये एरर आ रही थी। ठीक है, अब ये रहा हमारा ये प्रॉब्लम। ठीक है, ये हमारा खुल नहीं रहा था उस समय, लेकिन जैसे ही हमने C H K D S K किया तो ये हमारा खुलने लगा। ठीक है, तो उम्मीद है ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। और हाँ, आप हमारे इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो भी कर सकते हैं। वहाँ पे अगर कोई सवाल हो तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, वहाँ पे मैं इंस्टेंटली रिप्लाई करता हूँ। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, गुड बाय।